आपके पास vivo y16 है, y22 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप data limit की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो data limit की सेटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पे आई मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक कर लेंगे और इस टाइप से ऑप्शन आएगा। स्क्रॉल करके अब ये जो डेटा मैनेजमेंट का ऑप्शन है क्लिक कर लेंगे इसको और इस टाइप से ऑप्शन आएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको सिम वन के लिए और सिम टू के लिए अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अभी मैंने सिम टू का डेटा नहीं, सिम वन का ऑन कर रखा है, तो यहाँ पे मोबाइल डेटा मेरा ऑन है। अब यहाँ पे आपको डेटा वार्निंग एंड लिमिट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आपको यूसेज साइकिल सेलेक्ट करना है कि आप जैसे कि हर एक तारीख को चाहते हैं कि data limit set हो जाए, तो वो एक तारीख सेलेक्ट कर लेंगे। वो तारीख आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सी तारीख आप चूज़ करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे सेट डेटा वार्निंग आप ऑन कर देंगे और वार्निंग आपको कितने जीबी पे चाहिए वो जीबी और एमबी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से चेंज कर सकते हैं, सेट पे क्लिक कर लेंगे। अब सेट data limit ऑन कर देंगे, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में जो डेटा आपने रिचार्ज करवा रखा है उसका लिमिट लगा सकते हैं। जैसे पाँच जी बी मैंने करवा रखा है तो पाँच जी बी मैं यहाँ पे सेट कर दूँगी और सेट पे क्लिक कर दूँगी। तो जैसे ही मेरा तीन जी बी खर्च होगा ना, मतलब तीसरे जी बी पे मेरे को वार्निंग मिलनी चालू हो जाएगी कि हाँ भाई आपका डेटा खर्च होने वाला है। तो ये लिमिट आप तब लगा सकते हैं जब आपने महीने का रिचार्ज करवाया हो या एक दो दिन का रिचार्ज करवाया हो, आपको लिमिट लगानी है, क्योंकि ये डेली पे काम नहीं करेगा। अगर एक दिन के लिए लगाना है तो आप लगा सकते हो, बाकी ये महीने में अगर नेट बचाना है, पोस्टपेड कनेक्शन है या फिर ईयरली कनेक्शन, ईयरली आपने रिचार्ज करवा रखा है तो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। और ये जो data limit मैंने सेट किया है तीन जी बी पाँच जी बी, ये आपके रिचार्ज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कितने का रिचार्ज किया है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रख के तब आप data limit लगाएंगे, वरना फिर आप सोचेंगे कि नहीं आप मैंने जो लगाया वही लगा लेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ना डेटा इन्फॉर्मेशन अगर आप ऑन कर देते हैं तो आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन कि आपने इतना जी बी यूज़ किया, इतना बचा है, ये देख सकते हैं यहाँ पे आ गया ना। अगर मैं इसको ऑफ कर देती हूँ तो ये यहाँ पे से हट जाएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।